बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स के बीच में एक ऐसी जगह जो बिल्कुल खंडर जैसा मंज़र पेश करती है, जहाँ पर कोई डेवलपमेंट का काम नहीं हो रहा। इमरान भाई से खसूसी परमिशन। इमरान भाई ठीक है, ऐसे लेके किधर जाना है मुझे ये पता नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। इस वक्त सुबह के तकरीबन साढ़े तीन बजे का वक्त है और मैं हरम में मौजूद हूँ। रोज़ाना की रूटीन यही है, तो मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ आप लोगों को भी हरम के आसपास से दिखाया जाए। इस वक्त फ़जर की अज़ान का वक्त हुआ चाहता है और हर तरफ से जिस तरफ आप निगाह डालें, हाजियों की एक बड़ी तादाद नमाज़ फ़जर की अदायगी के लिए या उम्रे की अदायगी के लिए यहाँ पर पहुँच रही है। तो मैं भी अपनी फ़ैमिली के साथ यहाँ पर मौजूद हूँ। जब तक पॉलिटिकल व्लॉग्स दोबारा से शुरू नहीं करते हज के दौरान, आ, मैं आपको इस किस्म की एक्टिविटीज़ दिखाता रहूँगा। कोशिश करूँगा कि यहाँ के विजुअल्स इबादत के साथ साथ कुछ ना कुछ आप आप लोगों तक पहुँचता रहे, ताकि तशहीर नहीं तरगीब की सूरत में कुछ ना कुछ आप लोगों को बता सकूँ। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा रश होने की वजह से, बेपनाह रश होने की वजह से अंदर दाखिल होना भी समटाइम्स मुश्किल हो जाता है। मुझे तो काफ़ी दिन हो गए यहाँ पर आते जाते हुए, लेकिन अभी तक रास्तों का नहीं पता चल सका। तो हमारे एक पाकिस्तानी दोस्त हैं जो हरम की सफाई का काम करते हैं। बहुत ही खूबसूरत जॉब है, लोग इसे ड्रीम जॉब कभी कभार कहा करते हैं। तो इमरान उनका नाम है। तो उन्होंने कुछ तस्वीर देख के सोशल मीडिया पर मुझे कहा कि आप यहाँ पर आएँ और मैं आपको सारे रास्ते भी दिखाऊंगा और आपको थोड़ा गाइड भी करूँगा। तो मैं अपनी फ़ैमिली के साथ यहाँ पर आ गया हूँ। इमरान से अभी मैंने राब्ता कर लिया है, इमरान कुछ ही देर में यहाँ पर पहुँच रहे हैं। तो जैसे ही वो आते हैं तो फिर हम मिल के हरम की तरफ चलते हैं और कुछ और मनाज़र, कुछ ऐसे विजुअल्स जो शायद आम तौर पर हमारी एक्सेस नहीं हो पाती, वो आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। तो मेरे साथ रहिए। तो फाइनली जनाब इमरान भाई हमें मिल गए हैं, रिसीव करने के लिए यहाँ पर पहुँचे थे इमरान भाई, और साथ में इनके एक और भाई भी हैं मोहम्मद अज़ीम।
मोहम्मद अजीम।
अज़ीम भाई आप भी पाकिस्तान से ही हैं? और इमरान भाई भी पाकिस्तान से। पाकिस्तान से कहाँ से?
मैं लोधरा से हूँ।
लोधरा से। और देखें जी, पाकिस्तानी यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में मैं वैसे भी मिलते रहते हैं, और जब मैं पहली मर्तबा उम्रे के लिए आया था तब भी एक ऐसे ही पाकिस्तानी भाई मुझे मिले थे और उन्होंने बड़ा आ, बताया था यहाँ के बारे में। और आ, इसी तरह इमरान भाई और अज़ीम भाई भी यहाँ पे सारा काम शाम करते हैं, दिखाएंगे भी कि आपको क्या काम करते हैं और क्या इनकी ड्रीम जॉब है। बहुत सारे आम पाकिस्तानियों की तो शायद वो ख्वाहिश ही रह जाती है कि हम भी ये काम कर सकें। तो इमरान भाई चलें फिर आगे?
इंशाअल्लाह।
चलें ठीक, आए जी फिर सारे चलते हैं जनाब।
तो इमरान भाई कहते हैं कि मैं आपको ऐसे ऐसे रास्तों से लेके जाऊंगा जहां पर आप वी I P तरीके से बैठ के इबादत कर सकते हैं। तो हमें बस सिर्फ इबादत करनी है, कोई भी तरीका हो, लेकिन यह है कि एक्सेस अंदर तक हो, हरम तक पहुंच जाएं, जो कि मुश्किल हो जाता है इतने ज़्यादा रश में, क्योंकि हर तरफ से बड़ी तादाद में हाजी आ रहे हैं। तो ऐसे रास्तों की तलाश है जहाँ से ईज़ी एक्सेस हो सके। तो इमरान भाई उसमें हमें मदद करेंगे और इनके साथ ही अज़ीम भाई भी। तो let's see, इनको फॉलो करते करते चलते हैं। इमरान भाई, कितना टाइम हो गया आपको यहाँ पे?
मुझे यहाँ पे सात साल हो गए हैं हरम शरीफ में काम करते हुए।
अच्छा, माशाल्लाह, बड़े खुशकिस्मत आदमी हैं भाई आप तो।
जी बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है।
लोग कहते होंगे ऐसा ही कि आप तो बड़े खुशकिस्मत हैं।
बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बस कोई खूबी देख के यहाँ पे रखा हुआ है हमें, वरना पैसा तो पूरी दुनिया में बंदा कमा सकता है, लेकिन यहाँ पे जो रह के शहादत नसीब होती है हज की, उम्रे की, इससे बड़ी और तो मेरे ख्याल में दुनिया में कोई नहीं है।
बिल्कुल सही बात है। हाँ हाँ, बिल्कुल सही बात कह रहे हैं।
बस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं क्या उसने कोई खूबी देख के हमें अपने घर में रखा हुआ है।
हरम की हदूद को दी जाने वाली तौसी के इस हिस्से को तौसिया अब्दुल्ला कहा जाता है और ये ख़ास तौर पर तैयार किया गया है ताकि बड़ी तादाद में आने वाले हुज्जाज इकराम या आज़मीन हज जो हैं या उम्रा ज़ायरीन हैं उनको सहूलत दी जा सके। इस खूबसूरत बिल्डिंग को तैयार करने में काफ़ी वक्त लगा है, लेकिन अब इसे फ़ाइनली पब्लिक के लिए खोला गया है। ओके जी, तो हमने फ़जर की नमाज़ अदा कर ली है। बहुत ही खूबसूरत मंज़र था और बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैं विजुअल्स इसलिए रिकॉर्ड नहीं कर सका कि ज़्यादा ध्यान मैं नमाज़ की तरफ ही रखना चाहता था। अगर रिकॉर्डिंग करता तो फिर माइंड ज़रा डाइवर्ट हो जाता है, इसलिए उसके लिए माज़रत। अभी आप देख सकते हैं एज you can see के दिन की रोशनी जो है वो शुरू हो चुकी है, हल्की हल्की रोशनी आपको नज़र आना शुरू हो गई। तो आ, लोग भी अब अपने अपने होटल्स की तरफ मूव होना शुरू हो गए हैं, क्योंकि पूरी रात जो लोग यहाँ पर थे अब उन लोगों ने आराम भी करना है, तो हमें भी अपने होटल्स की तरफ ही पहुँचना है ताकि जाके थोड़ा आराम करें। अभी भी बहुत बड़ी तादाद में लोग यहाँ हाजी जो हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं ग्रुप्स की शक्ल में, चूँकि अब जैसे जैसे दिन बढ़ता जाएगा, हज के दिन करीब आते जाएंगे, तो बहुत बड़ी खेप जो है हाजियों की वो यहाँ पर पहुँचती रहेगी। तो हम भी अपने होटल की तरफ जाएंगे, लेकिन इमरान भाई बता रहे हैं कि यहाँ पर कुछ ज़ियारात हैं देखने के लिए, ख़ास तौर पर ज़माना जाहिलियत के टाइम पे बच्चियों को जैसे ज़िंदा दरगोर कर देते थे तो कहाँ पर करते थे, अब वो जगह कैसी है। मतलब इन बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स के बीच में एक ऐसी जगह जो बिल्कुल खंडर जैसा मंज़र पेश करती है, जहाँ पर कोई डेवलपमेंट का काम नहीं हो रहा। आ, सुना सुनाया तो किस्सा यही है कि वहाँ पर कोशिश हुई लेकिन कुछ हो नहीं सका। मुझे फैक्ट्स का पता नहीं है, जैसे बयान किया गया वैसे ही वहाँ पर अब क्या सूरत हाल है। तो उन्होंने कहा कि आप अगर चाहें तो मैं आपको वहाँ पर ले जाता हूँ। मैं वहाँ पर जा चुका हूँ पहले, लेकिन मेरे फैमिली के लोग नहीं गए, तो हम ज़रा उस तरफ बढ़ते हैं। तो मीनवाइल होटल्स की तरफ भी जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हाजी जो हैं वो अब टैक्सियों में या जैसे भी अब अपने अपने होटल्स की जानिब बढ़ना शुरू हो गए हैं।
जी ये कब्रिस्तान है जहाँ पे इस्लाम से पहले लड़कियों को ज़िंदा दफन करते थे।
ओके जी, तो हरम के बिल्कुल करीब ये क्लॉक टावर के पास ही और इन बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स के करीब ही आ, ये जगह वाक़ है आ, जहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं है। ऐसे लग रहा है कि जैसे आ, बिल्कुल वीरान बियाबान सी एक जगह है। इसके बारे में बताते हैं कि ये वो जगह है जहाँ ज़माना जाहिलियत के वक्त बच्चियों को ज़िंदा दफन किया जाता था। ये उनका कब्रिस्तान है और ये वाकई ऐसे खंडर जैसा मंज़र पेश कर रहा है। यहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही और इसको किसी इस्तेमाल में नहीं लाया जा रहा। और बिल्कुल यहाँ पर देखें कि आसपास हर तरफ होटल्स हैं, इतनी कंस्ट्रक्शन हो रही है, लेकिन इसके बावजूद इस जगह को ऐसे ही छोड़ दिया गया है। तो आगे चलते हैं। अभी इमरान भाई अपनी ड्यूटी के साथ साथ हमें टाइम दे रहे हैं, लेकिन साथ साथ अपनी ड्यूटी भी कर रहे हैं। तो ये खूबसूरत काम बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश भी है कि काश हमें ये काम ही करने को मिल जाए। इमरान भाई को इस तरह काम करते देख के मेरा खुद का बड़ा दिल कर रहा है कि मैं भी थोड़ी सी सफाई में हिस्सा डालूं। लें जी, तो इमरान भाई से खसूसी परमिशन। इमरान भाई ठीक है, ऐसे लेके किधर जाना है मुझे ये पता नहीं है। ओके एक और, हाँ
पानी में चलाओ, पानी में, पानी में, पानी में, ये पानी में नहीं, ये पानी में।
ओके, तो लेके किधर जाना है?
सीधा सीधा आ जा आ जा आ जा, ले आओ ले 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 ले। फोरमैन साहब
ये टिकता नहीं है, ये कहता है बस आओ मेरे साथ आओ का। अच्छा, ये आपके फोरमैन?
जी जी, ये फोरमैन है।
शुक्र अल्लाह का। आप कहाँ से हैं पाकिस्तान से? हाँ, रावलपिंडी से।
रावलपिंडी।
अच्छा अच्छा अच्छा, मैं इस्लामाबाद से, आपका हमसाया हूँ।
सही, साथ साथ ही
साथ साथ ही। बड़ी खुशी हुई आप सब लोगों को देख के यहाँ पर। आधे से ज़्यादा तो माशाल्लाह पाकिस्तानी है यहाँ पे, है ना?
सर सबसे ज़्यादा तादाद पाकिस्तानियों की है, बाद में इंडियन और बांग्लादेश
है ना?
तो थोड़ा है इंडोनेशिया के, ये जमजम वाले हैं,
इंडोनेशिया के
ये जमजम वाली टीम है। तो शिफ्टों में काम शाम चलता रहता है आपका?
दो शिफ्ट चल रही है अभी, एक सुबह दस से रात दस है। तो
ये वाले भाई शायद गालिबन पाकिस्तान से हैं। पाकिस्तान से हैं आप? कहाँ से हैं पाकिस्तान से? लाहौर से। और आप भी? अच्छा, चकवाल से, लाहौर से। और भी बहुत सारे दोस्त हमें यहाँ पे मिले हैं जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों से हैं। तो बहुत ही खूबसूरत काम कर रहे हैं, जारी रखिए।
इंत हक दुआ लाजिम Abdul Qadir इंशाअल्लाह यजी ज़्यादा यानी एहतराम इज़्ज़त यानी ज़्यादा هذا سوا سوا इमरान खान।
इंशाअल्लाह। نتمنى لعبد القادر التوفيق والنجاح إن شاء الله.
ये रहे वो तीन शैतान जिनकी वजह से ज़िंदगी अज़ाब हुई हुई है। इन शैतानों को जाते हुए कंकरियाँ मार के जाएंगे। छोटा शैतान, बड़ा शैतान और सबसे बड़ा शैतान।